माननीय सदस्य श्री rajkumar roat जी।
धन्यवाद मैडम, आपने बोलने का अवसर प्रदान किया। आज मेरा जो विषय है, पिछले पाँच सालों के अंदर वन विभाग की जो भूमि है, जो केंद्र सरकार ने प्राइवेट कंपनियों को जो अनुमति दी है उनके खनन के लिए, तो लगभग बड़े दुख की बात है कि पिछले पांच वर्ष के अंदर अठारह हजार नौ सौ बाईस हेक्टर वन भूमि एक सौ उन्यासी कंपनियों को दी गई है। आज देश पर्यावरण से जूझ रहा है, आज देश में प्रदूषण काफी हद तक पहुंच रहा है। हम पेड़ पौधे लगाने की बात कर रहे हैं, लेकिन वन विभाग की भूमि प्राइवेट कंपनियों को खनन के लिए दिया गया है, ये बड़े दुख की बात है। और इससे सबसे ज्यादा अगर प्रभावित हुआ है तो आदिवासी समुदाय प्रभावित हुआ है। ये जो आंकड़ा आया है अठारह हजार नौ सौ बाईस जो हेक्टर जमीन है, उसमें से सोलह हजार चार सौ नब्बे हेक्टर सिर्फ चार राज्यों की है। इसमें झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उड़ीसा। और उसमें भी हम हिस्सा देखते हैं तो अधिकतर नब्बे परसेंट आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र से प्रभावित हुआ है। माननीय सभापति महोदय, हम देखते हैं कि जो आदिवासी समुदाय जंगल में रहता है उस पेड़ पौधों को भगवान के रूप में मानता है। अगर उसकी पत्तियां और छोटी टहनियां भी अगर उसको अपने जीवन में उपयोग के लिए अगर लेता है तो वन विभाग दिक्कत करता है। लेकिन हम सिर्फ पांच वर्ष के अंदर ही अठारह हजार से अधिक हेक्टर भूमि अगर प्राइवेट कंपनियों को दे रहे हैं, इससे आदिवासी समुदाय परेशान हुआ है। और मेरे विशेषकर बांसवाड़ा के अंदर केला मेला और दाता जो वन भूमि, मैम एक लास्ट कहना चाहूंगा, मेरे प्रतापगढ़ जिले के अंदर बांसवाड़ा जो क्षेत्र आ रहा है, संसदीय क्षेत्र, उसके अंदर केला मेला और दाता जहां पर आदिवासी समुदाय बैठा हुआ है, लेकिन केंद्र सरकार ने परमिशन दी है।
माननीय सदस्य अपनी बात पूरी करें। एक मिनट से ज्यादा हो गया सदस्य बा, बात।
इसमें कहीं के मैं चाहूंगा इसकी जांच कर इसको रुकवाया जाए, आदिवासियों को विस्थापित होने से रोका जाए।
धन्यवाद, धन्यवाद।
धन्यवाद।